नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग रचनाओं पर आधारित कुछ प्रश्नों के हल करते हैं। और पहला प्रश्न जो हमें यहाँ दिया गया है वो है कि आठ सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड ए बी खींचिए। तो चलिए आइए ऐसा करते हैं कि एक रेखाखंड ए बी खींच लेते हैं और जैसा हमें यहाँ बताया गया है, हम इसकी जो दूरी है, जो लंबाई है, उसको कितना रखेंगे? आठ सेंटीमीटर। तो आठ सेंटीमीटर लंबी ये रेखाखंड ए बी हमारे पास आ गई। ए को केंद्र मानकर चार सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त बनाएँ। तो आ चार सेंटीमीटर कुछ इस प्रकार होगा और इसको करने के लिए आप क्या करेंगे कि ए बिंदु पे अपने प्रकार की धातु नोक को रख करके इस पे आप एक चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाला के वृत्त बना लेंगे। और बी को केंद्र लेकर के तीन सेंटीमीटर तो बी को केंद्र लेकर के तीन सेंटीमीटर वाला हमने यहाँ पे एक वृत्त बना लिया। प्रत्येक वृत्त से दूसरे वृत्त के केंद्र को स्पर्श रेखाओं की रचना कीजिए। तो यहाँ हमसे ये कहा जा रहा है कि इस केंद्र से इस वाले वृत्त पे स्पर्श रेखाएँ बनाएँ और क्योंकि इस वृत्त के लिए जो ये बिंदु है, ये एक बाहर का बिंदु हो जाएगा तो हम दो स्पर्श रेखाएँ बना पाएँगे। और उसी प्रकार अगर आप बी बिंदु पे आएँगे तो फिर से आप इस वाले वृत्त पे दो स्पर्श रेखाएँ बना पाएँगे। तो आपको करना क्या है, आपको असल में चार स्पर्श रेखाएँ बनानी है। अभी आइए एक बार देखते हैं कि वो स्पर्श रेखाएँ जो हैं, उनके क्या गुणधर्म होंगे। तो जो स्पर्श रेखा हम बी से बनाएँगे तो वो इस ए केंद्र वाले वृत्त की त्रिज्या पर जो है वो कैसी होगी, लंब होगी। ये दोनों ही हमारे पास जो स्पर्श रेखाएँ और त्रिज्याओं का जो हमारे पास युग्म आएगा। तो इसी प्रकार आप यहाँ पे देख सकते हैं। और उसी रूप से आप ये भी देख सकते हैं कि अगर आप ए से इस वाले जो वृत्त है, इस पे आप जब एक स्पर्श रेखा बनाएँगे तो ये जो कोण होगा वो भी कैसा होगा, हमारे पास समकोण ही होगा। तो आप देख सकते हैं कि ये वाले कोण भी जो है वो समकोण है। अब हमें करना क्या है, हमें कुछ रचना इस प्रकार करनी है कि ये जो समकोण है ये स्वतः ही बन के आ जाए। और ये स्वतः बन के तब आ सकते हैं जब ये जो समकोण हो वो कैसे हो, वो एक वृत्त के अंदर हो। तो क्योंकि ये एक जो रचना है वो मैंने ये ऐसे ही बिना किसी मापन के, बिना प्रकार के मदद से आपको एक रफ रचना करके दिखाई, तो इसलिए यहाँ पे थोड़ा ये ठीक नहीं बैठ रहा है। मगर अगर आप अर्धवृत्त को ऊपर से देखेंगे तो आप समझ जाएँगे कि अगर हम ए बी को व्यास लेकर के एक अर्धवृत्त बनाएँ जो कि इस बिंदु और इस बिंदु पर इन दोनों वृत्त को प्रतिच्छेद करे, तो आप देख सकते हैं कि हमारी समकोण वाली जो शर्त है वो भी पूरी हो जाएगी। क्योंकि हमें मालूम है कि एक अर्धवृत्त के अंदर जो कोण होता है वो समकोण होता है। तो अब हमें क्या करना है, अब हमारी समस्या ये हो गई कि हम ए बी को व्यास मान करके एक अर्धवृत्त या एक वृत्त कैसे बनाएँगे। तो वृत्त बनाने के लिए हमें केंद्र चाहिए और ए बी अगर व्यास है तो केंद्र क्या होगा, इसकी मध्य बिंदु। तो इसकी मध्य बिंदु पाने के लिए हम क्या कर लेते हैं, इसका समद्विभाजक बना लेते हैं और सबसे आसान है लंब समद्विभाजक बनाना, तो आइए वो ही बना लें। तो उसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमारे प्रकार की धातु नोक है उसको ए बिंदु पे रख करके और त्रिज्या जो है वो आधे से ज्यादा ले करके ए चाप हम ऊपर बनाएँगे और बिना त्रिज्या को डिस्टर्ब किए एक चाप हम नीचे बनाएँगे। फिर हम अपने प्रकार की धातु नोक को बी केंद्र पे रख करके और फिर से दो चाप बनाएँगे जो पहली वाली चाप को प्रतिच्छेद करे।
और फिर हम इन दोनों ही प्रतिच्छेद बिंदुओं को एक रेखा से जोड़ देंगे। तो अब हमारे पास वो बिंदु आ चुका है जिस बिंदु को हमें केंद्र मान करके एक वृत्त बनाना है और उस वृत्त का व्यास जो है वो ए बी होगा। देख सकते हैं आप यहाँ पे। और जब हम ये एक यहाँ पे वृत्त बना लेंगे तो आप ये भी यहाँ पे देख पा रहे हैं कि अगर हम ए बिंदु से यहाँ पे जो इसका प्रतिच्छेद बिंदु था उस पे जो रेखाएँ बनाएँगे वो अपने आप ही स्पर्श रेखाएँ हो जाएँगी। ये देखिए, इसी प्रकार अगर आप बी बिंदु से यहाँ पे इन प्रतिच्छेद बिंदुओं पर रेखाएँ बनाएँगे तो ये अपने आप जो है वो प्रतिच्छेद बिंदुएँ हो जाएँगी। तो इस प्रकार से हमारे पास वो दोनों ही जो अपेक्षित स्पर्श रेखाएँ हैं वो बन गई और उनके नाम क्या हैं, ए एम और ए एन और बी एक्स और बी वाई। और यहाँ पे आप एक बात और देख सकते हैं जो कि मैंने गुणधर्म की बात करी थी, तो मैंने ये बताया था आपको कि त्रिज्या और स्पर्श रेखा के बीच में जो हमारे पास कोण होता है वो समकोण होता है। तो आप ये इस वाले स्पर्श रेखा के लिए भी देख सकते हैं। फिर आप ये इस वाली स्पर्श रेखा के लिए भी ये बात देख सकते हैं कि ये वृत्त में मिलने वाला हमें कोण है, अर्धवृत्त में मिलने वाला कोण है, तो इसका मान जो है वो स्वतः ही 90 डिग्री होगा, ये भी 90 डिग्री होगा। फिर अगर हम दूसरी तरफ देखें तो हमारे पास फिर से यहाँ पे ये बन रहे हैं स्पर्श रेखा, त्रिज्या और व्यास, इनके बीच में देखिए जो कोण होगा वो स्वतः ही क्या होगा, 90 डिग्री होगा। और इसके बाद में यहाँ पर भी जो आपके पास आखिरी कोण बन रहा है ए बी और वाई, ये भी एक समकोण त्रिभुज होगा और यहाँ पे भी जो ये बिंदु है वो समकोण ही होगा। तो इस प्रकार गुणधर्मों का भी यहाँ पे जो है पालन हो गया और हमको हमारे जो स्पर्श रेखाएँ हैं दूसरे वृत्त के केंद्र से मिल भी गई। चलिए आइए एक और प्रश्न देखते हैं। पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त पर ऐसी दो स्पर्श रेखाएँ खींचिए जो परस्पर साठ डिग्री कोण पर झुकी हुई हैं। तो अगर आप एक वृत्त पर स्पर्श रेखाएँ बनाते हैं तो आप देखते हैं कि उन दोनों रेखाओं के बीच में कोई कोण होता है, देखिए, और ये कोण जिस बिंदु पे बन रहा है वो बिंदु जो है वो बाहर की बिंदु है। अब अगर हमें स्पर्श रेखाएँ बनानी है तो हमें वो बिंदु पता होना चाहिए जिसपे स्पर्श बिंदु यानी जिसपे वृत्त पे ये रेखाएँ जो हैं स्पर्श कर रही हैं, और हमें वो भी बिंदु पता होना चाहिए जो कि बाहर का बिंदु है जिससे आप ये रेखाएँ बना रहे हैं।
अब यहाँ पे परेशानी ये है कि हमको वृत्त तो पता है, मगर वो बिंदु जो है हमें नहीं बताई गई। मगर साथ ही हमको एक और यहाँ पे जो एक जानकारी दी गई है वो ये कि ये दोनों जो स्पर्श रेखाएँ हैं आपस में साठ डिग्री का कोण बना रही हैं। तो आइए देखते हैं कि हम इस साठ डिग्री के कोण का प्रयोग किस प्रकार कर सकते हैं ऐसी रचना को पूरा करने के लिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि एक पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त बना लेंगे जो कि कुछ इस प्रकार दिखेगा। अब आप क्या करिए कि इस जो त्रिज्या का केंद्र है वो यहाँ पे इस तरह से मार्क कर लीजिए, अंकित कर लीजिए। अब आप एक चीज यहाँ पे देखिए कि अगर हम एक यहाँ पे गणना करें तो जो भी आपके पास एक ये चतुर्भुज बन के आता है, एक केंद्र, इन दोनों स्पर्श बिंदु और जो बाहर का बिंदु है जिससे ये कोण बन रहा है, तो ये चारों बिंदुओं के बीच में एक चतुर्भुज बन के आता है। और हमें मालूम है कि चतुर्भुज के सारे जो कोण हैं उनका योगफल जो है वो कितना होता है, 360 डिग्री होता है। तो यहाँ पे त्रिज्या और स्पर्श रेखा के बीच के जो कोण हैं वो नब्बे नब्बे होते हैं और यहाँ पे P हमें 60 डिग्री दिया गया है, तो इन सब का योगफल जो है वो 360 डिग्री जो होगा वो हो जाएगा। अब अगर आपको एंगल O का मान जानना है तो वो कितना हो जाएगा, 360 में से आप 240 को घटा दें यानी कि 120। तो अगर हम ऐसा करें कि हमारे पास दो त्रिज्याएं जो हैं वो आपस में 120 डिग्री का कोण बनाती हुई हों तो आपका जो ये काम है वो हो सकता है। देखिए कैसे, तो हमने एक यहाँ पे त्रिज्या बना ली, इसको बनाने में हमें बिल्कुल भी कोई परेशानी नहीं आई। ये पाँच सेंटीमीटर की एक त्रिज्या हमने यहाँ खींच ली, किसी भी बिंदु पे आप ये खींच सकते हैं। अब इस बिंदु से ऐसा करिए कि आप एक 120 डिग्री पर एक और त्रिज्या बनाइए और 120 डिग्री पर एक और त्रिज्या बनाने के लिए आप क्या करेंगे, पहले किसी भी एक निर्धारित त्रिज्या की एक चाप बना लें, फिर उसी निर्धारित त्रिज्या की चाप एक और इस पे बनाएं और इस बार आपकी जो प्रकार है उसकी धातु नोक इस बिंदु पे होगी, फिर नए प्रतिच्छेद बिंदु पे धातु नोक रख करके एक और त्रिज्या इस प्रकार बनाएं और आप देखेंगे कि जो दूसरी त्रिज्या बनाने के लिए आपको 120 डिग्री का कोण चाहिए था वो आपको मिल गया। आप चाहें तो यहाँ पे इसको चांद से मापन भी कर सकते हैं कि 120 डिग्री जो है आपके पास आएगा। अब आपके पास ये दोनों बिंदुएं तो आ गई ए और बी, जिसपे आपको स्पर्श रेखाएं बनानी है। अब स्पर्श रेखा और त्रिज्या के बीच का एक गुणधर्म होता है वो ये कि ये दोनों रेखाएं जो हैं वो आपस में कैसी होती हैं, ये दोनों रेखाएं आपस में लंब होती हैं। तो चलिए आइए ऐसा करते हैं कि ए और बी बिंदु पे एक लंब बनाने का प्रयास करें। तो ए और बी बिंदु पे लंब बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो ओ ए है इसको ही थोड़ा सा और आगे बढ़ा लेते हैं इस प्रकार, और ओ बी को भी इस प्रकार आगे बढ़ा लेते हैं। अब आप अपने जो धातु नोक है उसको ए पे रखिए और त्रिज्या ए के बराबर अपने प्रकार की त्रिज्या कर लीजिए। फिर ए पे धातु नोक को रख करके एक और इस तरह से चाप मार्क करिए और इसको आप कुछ एक्स कह लीजिए, और यही क्रिया आप बी पे आकर करिए और इसको कुछ वाई कह लीजिए। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे क्योंकि हमको चाहिए एक समकोण, ऐसी रेखा चाहिए जो ओ ए से समकोण बनाए। तो हम ऐसा करते हैं कि ओ एक्स का लंब सम द्विभाजक बना लेते हैं और उसकी वजह से हमें अपने आप ही एक ऐसी रेखा मिल जाएगी जो कि ए से भी पास करेगी, क्योंकि वो द्विभाजक है तो मध्य बिंदु से पास करेगी और वो समकोण भी बनाएगी। तो ऐसा करने के लिए आप फिर से आइए और ए बिंदु पे अपने प्रकार की धातु नोक को रखिए और त्रिज्या को ओ एक्स के आधे से ज़्यादा लेते हुए एक ऊपर यहाँ की ओर आप त्रिज्या लगाइए और एक यहाँ की ओर आप चाप लगाइए, उसी त्रिज्या की एक चाप यहाँ और एक चाप यहाँ लगा दीजिए और फिर इन दोनों प्रतिच्छेद बिंदुओं को जोड़ने वाला एक रेखाखंड बना दीजिए। अब यही क्रिया आप ओ और वाई के साथ करिए, उसी त्रिज्या के साथ में एक आप ऊपर यहाँ पे चाप लगाइए ओ बिंदु से, एक नीचे चाप लगाइए ओ बिंदु से, फिर वाई बिंदु पे आकर के एक ऊपर और एक नीचे चाप लगाइए और फिर इस रेखा को जोड़ दीजिए। और आप देखेंगे कि जिन बिंदुओं पे ये दोनों रेखाएँ आपस में प्रतिच्छेद कर रही हैं, उन बिंदु पे ये दोनों असल में जो स्पर्श रेखाएँ हैं वो साठ डिग्री पर जो है कोण बना रही हैं। तो इस प्रकार जो हमें प्रश्न दिया गया था उसका हल हो गया कि हमने साठ डिग्री पर झुकी हुई दो स्पर्श रेखाएँ एक पाँच सेंटीमीटर के वृत्त पर बना ली। चलिए आइए अगला प्रश्न देखें। छह सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए तो आप इस तरह से एक छह सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींच लीजिए। इसके बाद कह रहे हैं कि 10 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित एक बिंदु तो एक बिंदु हमें यहाँ पे लेना है जो कि इसके केंद्र से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर हो तो वो दूरी कुछ इस प्रकार हो जाएगी। तो आपके पास ये केंद्र जो है उसको हम ओ मान लेते हैं और ये बिंदु जो है वो P और इसकी पूरे की दूरी हमें कितनी दी गई है? 10 सेंटीमीटर। और इस जो वृत्त है इसकी त्रिज्या हमें 6 सेंटीमीटर बताई गई है। अब क्या कह रहे हैं कि इस बिंदु से आप इस वृत्त पर एक क्या बनाइए, स्पर्श रेखा का युग्म बनाइए, मतलब दो स्पर्श रेखाएँ हमें यहाँ पे बनानी है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें एक बिंदु तो पता है P जिसपे स्पर्श रेखा हमें खींचनी है, मगर दूसरी बिंदु नहीं पता जो कि इस वृत्त पर होनी चाहिए। मगर हमें यह पता है कि वो जो भी बिंदु होगी उससे ये जो कोण बनेगा ओ और वो बिंदु और P के बीच में, ये एक समकोण होगा। और समकोण हम कैसे पा सकते हैं? समकोण हम अर्धवृत्त के अंदर पा सकते हैं। और अर्धवृत्त हम कैसे बना सकते हैं? ओपी को व्यास मान करके अगर हमारे पास ओपी का जो है मध्य बिंदु आ जाए, और मध्य बिंदु पाने के लिए हम क्या करेंगे, ओपी का समद्विभाजक बनाएँगे। और सबसे सरल समद्विभाजक जो है वो लंब समद्विभाजक है, इसलिए हम ओपी का लंब समद्विभाजक बना लेते हैं। तो ओ पे आइए और एक इस तरह से चाप बनाइए, पी पे आकर के फिर इसी चाप को प्रतिच्छेद करती हुई चाप बनाइए और यही क्रिया आप नीचे की ओर भी दोहरा लीजिए। फिर इन दोनों ही चापों के जो प्रतिच्छेद बिंदु हैं इन्हें आपस में जोड़ के एक रेखा बना लीजिए। और ये जिस बिंदु पे प्रतिच्छेद कर रहे हैं इसको सी मान लेंगे, यही केंद्र हो जाएगा। और इसको केंद्र मानते हुए चलिए आइए अब हम एक वृत्त बनाएँ। आप देखेंगे कि ये जो वृत्त हम बना रहे हैं ये अपने आप ही दो बिंदुओं पर जो ये पुराना वाला वृत्त है उसको जो है वो प्रतिच्छेद करेगा। तो ये जो दो बिंदु आपको मिले हैं, प्रतिच्छेद बिंदु, यही वो बिंदु हैं जो कि आपको स्पर्श रेखा बनाने के लिए मदद करेंगे। अब आप इस बाहरी बिंदु P से स्पर्श रेखा इस तरह से बना सकते हैं और आपका जो रचना है वो हो गई। और यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं कि इस रचना के जो गुणधर्म हैं वो भी यहाँ पे सब पालन हो रहा है उनका, कि ये जो कोण है वो समकोण बनेगा, क्योंकि एक अर्धवृत्त के अंदर जो भी कोण हम इस तरह से बनाते हैं वो एक समकोण ही होता है। तो ये कोण भी आपको जो है समकोण मिल गया। तो इस बात को भी हमने यहाँ पे पालन कर लिया और हमारे पास दो स्पर्श रेखाएँ पी ए और पी बी इस प्रकार से आ गई। तो चलिए आइए अगला प्रश्न देखें। चार सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त पर छह सेंटीमीटर त्रिज्या के एक सकेंद्रीय वृत्त से किसी बिंदु से एक स्पर्श रेखा की रचना कीजिए। तो पहले तो हमें यहाँ पे क्या करना है कि एक युग्म बनाना है वृत्त का जो कि सकेंद्रीय हो और त्रिज्या अलग अलग है। तो आपको केंद्र एक ही रखते हुए दो त्रिज्या लेनी है, एक बार चार सेंटीमीटर और एक बार छह सेंटीमीटर, और आपको ऐसे करके दो पहले वृत्त बनाने हैं। सकेंद्रीय वृत्त कहे गए हैं तो दोनों का जो केंद्र है वो एक ही बिंदु पे है ओ। अब कहा, क्या कहा जा रहा है कि आप छह सेंटीमीटर के त्रिज्या वाले जो वृत्त है उसका कोई भी एक बिंदु ले लें, तो मान लेते हैं वो बिंदु ये है पी, और इस बिंदु से एक स्पर्श रेखा की रचना करनी है, और वो स्पर्श रेखा किस पे होनी चाहिए, ये जो हमारे पास ये छोटा वाला वृत्त है इसके ऊपर एक स्पर्श रेखा होनी चाहिए। तो एक तरीके से ये जो हमें प्रश्न है वो कुछ इस प्रकार का है कि एक बाहरी बिंदु से हमें इस वाले वृत्त के ऊपर एक जो स्पर्श रेखा है उसकी रचना करनी है। तो चलिए आइए करते हैं ये प्रश्न। हमारे पास एक बाहर का बिंदु है, मगर यहाँ पे वो बिंदु हमें नहीं पता है जहाँ से हमें स्पर्श करती हुई रेखा जो है वो मिल पाएगी। तो उस बिंदु को पाने के लिए हम ऐसा करते हैं कि ये दोनों ही बिंदु को जोड़ लेते हैं और इसको व्यास मानते हुए हम एक और जो है वो वृत्त बनाएँगे। तो ऐसा करने के लिए हमें ओपी का जो है वो मध्य बिंदु चाहिए, और मध्य बिंदु के लिए हम क्या करते हैं कि इसका द्विभाजक बना लेते हैं। और द्विभाजक बनाने के लिए सबसे सरल है लंब समद्विभाजक बनाना। और लंब समद्विभाजक देखिए हम कैसे बनाएँगे। एक बार आप प्रकार की धातु नोक को ओ पे रख करके एक त्रिज्या ले लीजिए जो कि ओपी के आधे से ज्यादा हो, और एक चाप ऊपर और एक चाप नीचे इस तरह से बनाएँ। और यही क्रिया आपको फिर पी बिंदु पे जाकर के भी करनी है। फिर आप इन दोनों ही प्रतिच्छेद बिंदुओं को जोड़ दें तो आपको एक लंब समद्विभाजक मिल जाएगा। इतना करने के बाद आपको एक बिंदु मिल गया है जिसको हम केंद्र मान करके अब एक जो है वो वृत्त बनाएँगे, और इस वृत्त का जो केंद्र है वो सी बिंदु होना चाहिए। और जब आप वो केंद्र बनाएँगे तो आप देखेंगे कि वो ओ और पी दोनों को ही इस तरह से स्पर्श भी करेगा और वो जो छोटा वाला वृत्त है यहाँ पे उसको प्रतिच्छेद भी कर रहा है। तो ये दोनों आपको बिंदु मिल गई जिनके पे अब आप स्पर्श रेखा जो है वो बना सकते हैं। हमने ऐसा इसलिए किया क्योंकि हमें एक गुणधर्म पता है स्पर्श रेखा का, वो ये कि स्पर्श रेखा त्रिज्या से स्पर्श बिंदु पे एक समकोण बनाती है और इस कोण को हम पा सकते हैं अगर हम एक अर्धवृत्त के अंदर का कोण ले लें। तो इसलिए हमने यहाँ पे एक अर्धवृत्त बना लिया और उसके अंदर ये कोण आ गया तो ये अपने आप ही जो है समकोण हो गया। और अब आप देख सकते हैं कि आपके पास जो ये रेखाएँ पी ए हैं और जो ये रेखाएँ पी बी हैं, ये जो है वो अपेक्षित स्पर्श रेखाएँ हो जाएँगी। तो इस प्रकार से हमने इस प्रश्न का भी हल जो ये रचना यहाँ कही गई थी वो कर ली। मुझे आशा है मैंने इस वीडियो में जो भी बातें आपको बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।